हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में फ्रेंड्स मैं आपके लिए आज इतना जबर्दस नुस्खा लेकर आई हूँ कि आप बस हैरान हो जाएंगे उसके रेजल्ट्स को देखके फ्रेंड्स बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनके चेहरे पर निखार नहीं होता है डलनेस होती है और ब्राइटनिस नहीं होती है बहुत सारे दाग धब्बे होते हैं और वो बहुत ज़ादा परेशान होते हैं तो friends आपको परिशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने वाली हूँ जिसका result 100% आपको मिलेगा इस चीज़ का मैं दावा कर सकती हूँ तो friends मैं आपको वो नुस्खा बता रही हूँ उसके जो ingredients से बहुत ही आसानी से आपको अपके घर पे मिल सकते हैं और अगर नहीं मिलते हैं तो आप बजार से ला सकते हैं तो friends सबसे पहले हम यूज करेंगे चंदन पाउडर यह चंदन की लकडी का पाउडर है और बहुत ही easily आपको मार्केट में मिल सकता है मैंने already 3 चंदन का पाउडर एक बावल में निकाल के रखा हुआ है चंदन का पाउडर हमारी सकीन के लिए बहुतнемपॉर्टेंंट होता है हमारे सकीन के जड़ों तक जाकर वो निखार देता है और ठंड़क पहुचाता है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है वो है विटामिन e की कैपसूल्स विटामिन E capsule यहाँ पर हम लगबग एक विटामिन E का capsule यूज़ करेंगे विटामिन E हमारे सकिन के लिए बहुत अच्छा होता है हमारे सकिन को tightness करता है और हमारे सकिन को proper सही दरीके से निखारता भी है तो आईए अब हम इन चीजों को mix करते हैं सबसे पहले हम विटामिन E कैपसूल लेंगे और उसे चन्दन पाउडर में कुछ इस तरीके से डाल देंगे और अब हम इसमें गुलाब जल की थोड़ी से मात्रा मिक्स करेंगे यह लगभग 1-1.5 चमच है और हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम इसमें थोड़ा सा और गुलाब जल मिक्स कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि यह तीनों का मिक्षर बहुत अच्छी से मिक्स हो चुका है और अब रेडी है आपके फेस पे लगाने के लिए तो हम इसे अपनी फेस पे उस जगह पे लगाएंगे जहां पे आपको पिमपल की प्रॉबलम है या किसी भी तरीके के दाग धब्बे हैं या फिर रिंकल की समझ से आपको परिशान कर रही है और अगर आप पूरे फेस पे भी इस से लगाना चाहते हैं अप्लाई करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं इस तरीके से चंदन पाउडर का पेस पैक लेके आप अपने पेस पे लगा सकते हैं कुछ इस तरीके से इसे इस तरीके से मसाज करते हुए लगाना है और 10 से 15 मिनट तक उसे सूखने के लिए छोड़ देना है व्रेंड्स त så 15 मिनट के बाद जब इस रिमूफ करना है तो थैस दस से पंदरा मिनट के बाद सूखने के बाद हमने उसे रिमूफ कर दिया है तो यह बहुत ही असरदार राम बान इलाज है आपके दागधबों के लिए आपके पिंपल्स के लिए आपके जुर्यों के लिए फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है कि आप जरूर घर पे इन उसका ट्राय करेंगे और हमारे वीडियो को लाइक करेंगे शेयर करेंगे फ्रेंड्स हम हमारे बहुत सारे वीडियो लाइक किये हैं शेर किये हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद